ये चित्वंड और खनन गोटाले के कारण उरिशा सरकार के पैचान एक भ्रष्ट सरकार के रूप में है तो इसलिए हम जो बीजेडी को पहले वक्त जो हमने एक यहां के लोकों ने जो चांस दिया शायद अब इस बार लोक देने वाले नहीं हैं और इसके लिए बीजेपी और बीजेडी दोनों बराबरी के रिस्पॉंसिबिल रिस्पॉंसिबिटी उनकी है और तीसरा यौ में विशंतम बेरोजगारी तो बढ़ रही है लेकिन इदर उन्होंने कोई ध्यान नहीं दिया और हम अभी हमारे साथ जो नेता आए थे उनसे कुस्ताच करने के बाद यहां कम से कम 41 परसेंट आयलो रिपोर्ट के मुताबिक अन्यम्प्लॉम्मेंट है तो आप सबसे ज़्यादा औरिस्पा में है तो फिर आप डिवलप्मेंट क्या करे चूपी साल एक आदमी एक जगे एक स्थान पर अगर बैठता है अपने लोकों की चिंता अगर नहीं करता है 41 परसेंट अन्यम्प्लॉम्मेंट रखता है और फिर भी लोक लोकों से वो वोट पूछते हैं तो किस मुझ मुझ से वो पूछते हैं मुझे समझ में नहीं रहा है और इनको साथ बीजेपी तो और भी रिस्पॉंसिबल है क्योंकि यहां के लोकों को तो एक अलग ढंग से उन्होंने बोल बोल कर अपने मदद करने का तो छोड़ दिया और यहां पर कोई मदद ही नहीं किया सिर्फ उनके चीप मिनिस्टर के ऊपर छोड़ दिया लेकिन चीप मिनिस्टर और दोनों मिलके इस अपने उरिसा का एक मैं क्या कहूं कि उरिसा को बरबाद करने में इन दोनों का हाथ है तो हम यह चाहते हैं कि हमारी सरकार गटवंदन की सरकार हम जो एक लड़ाई लड़ रहे हैं यह तो लड़ाई इसके लिए है कि डेमोकरसी को बचाने के लिए समिदान को बचाने के लिए और एक होकर इस देश को रखने के लिए और तीसरा कि जो आज कल हेट स्पीचस करके समाज में जो डिविजन कर रहे हैं मोधी साब तो उसके खिलाब भी हमारी लड़ाई है